नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं सात अक्टूबर की Himachal Pradesh की मुख्य खबरों के बारे में और Himachal Pradesh देश और दुनिया में कोरोना वायरस के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना भूलिएगा, जिससे आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अगर हम Himachal Pradesh में कोरोना वायरस की बात करें, पिछले कल प्रदेश में 250 नए कोरोना वायरस के मामले आए हैं और देश में इकहत्तर हज़ार आठ सौ उनहत्तर कोरोना वायरस के नए मामले हैं और पूरी दुनिया में अभी तक, अगर हम पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की बात करें तो पूरी दुनिया में अभी तक तीन करोड़ साठ लाख कोरोना वायरस के मामले आ चुके हैं। Himachal CM Jairam quarantine cabinet बैठक टली। तो आप सभी को बता दें, हिमाचल के CM jai Ram Thakur के प्रधान और निजी सचिव कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। दोनों ही हिमाचल इस दिन TET Pass करने वाले टीजीटी भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। अब बैकलॉग के पदों को चालू वर्ष की भर्ती में शामिल नहीं कर सकेंगे महकमे। लाखों बागवानों को अब खाते में मिलेगी कीटनाशक दवाओं की सब्सिडी। नियुक्ति की जांच से पहले ही दो निजी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों ने दिए इस्तीफे। तो आपको बता दें, Himachal Pradesh के निजी विश्वविद्यालयों में सेवाएँ दे रहे कुलपतियों की नियुक्ति की जांच शुरू होते ही अरनी विश्वविद्यालय तथा कांगड़ा के श्री साईं विश्वविद्यालय ऊना के कुलपतियों ने अपने इस्तीफे दे दी हैं। तो आप सभी को पता ही होगा, Himachal Pradesh में अब जांच शुरू हो चुकी है जो कि कुलपतियों की यहाँ पे नियुक्ति से रिलेटेड। तो यहाँ पे आयोग कर रहा है जो कि यूजीसी की गाइडलाइन के तहत नियुक्तियाँ हो रही कि नहीं हो रही है। तो आयोग के नए अध्यक्ष मेजर जनरल सेवानिवृत्त अतुल कौशिक के पदभार संभालते ही नियुक्तियों की जाँच करवाने का फैसला लिया गया। तो यहाँ पे रजिस्ट्रार शिक्षकों के रिकॉर्ड मांगे गए हैं। तो हर एक यूनिवर्सिटी से यहाँ पे Himachal Pradesh में और बारह विश्वविद्यालय ने जारी किया जुलाई तक का लंबित वेतन। और साथ में श्री साईं जो कि विश्वविद्यालय के चांसलर तलब, जो कि ऊना के चांसलर 16 अक्टूबर को आयोग ने तलब किए हैं। इस दौरान विश्वविद्यालय से संबंधित शिकायतों को लेकर चांसलर से जवाब तलब यहाँ पे तलबी हुई है। तो यहाँ पे अदर अरनी विश्वविद्यालय कांगड़ा के 20 अक्टूबर तक स्टाफ को बकाया वेतन जान-, जारी करने के आयोग को जानकारी दे दी है। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी यूनिवर्सिटी है उन सभी को बोला है जो भी स्टाफ को यहाँ पे वेतन दिया जाए और वहाँ पे अनियमितताएँ तो नहीं हो रही है किसी भी प्रकार की नियुक्ति स्टाफ में, और जो कि चांसलर और वाइस चांसलर यहाँ पे नियुक्त किए जाते हैं उसमें भी। इस दिन TET Pass करने वाले टीजीटी भर्ती के लिए नहीं होंगे पात्र। तो आप सभी को बता दें, Himachal Pradesh स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से 29 सितंबर को घोषित किए गए टेट परिणाम को पास करने वाले जितने भी अभ्यर्थी है वो इस बार जो कि 24 फरवरी को जो कि वैकेंसी निकल रही है बैच वाइज टीजीटी भर्ती के लिए पात्र बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो यहाँ पे जो कि शिक्षा बोर्ड ने साफ कर दिया है, जो भी छात्र अभी पास हुए टेट के लिए जो कि 25 सितंबर से जो कि काउंसलिंग का शेड्यूल है उसमें भाग नहीं ले सकते, उसके लिए पात्र नहीं होंगे। तो यहाँ पे सस्पेंस बना हुआ था क्योंकि जो अभी पास छात्र है वो भी काउंसलिंग अटेंड कर रहे थे उनका, और तो इसीलिए यहाँ पे जला-, जवाब तलब किया गया था शिक्षा विभाग से। तो वहाँ पे जवाब मांगा गया था रोजगार कार्यालय द्वारा। तो इन्होंने साफ कर दिया है कि अब जो कि अभी पास हो रहे हैं वो एलिजिबल बिल्कुल भी नहीं है। जो 24 फरवरी से पहले जिन्होंने TET Pass था जिनका, वही सिर्फ एलिजिबल इसके लिए है।
और बाकी यहाँ पे आठ माह बाद भी नहीं निकला प्रवक्ता भर्ती का परिणाम। तो आप सभी को बता दें, मार्च में 2020 में जो कि राज्य लोक सेवा आयोग एचपीपीएससी शिमला है, वहाँ पे जो कि लेक्चरर पॉलिटिकल साइंस का जो कमीशन हुआ था, आठ परिणाम आठ माह बाद भी यहाँ पे अभी घोषित नहीं हुआ। तो आप देखिए, एक परीक्षा परिणाम होता है जो कि एक साल बाद निकलता है और यहाँ पे तीन साल तक एक भर्ती यहाँ पे एचपीपीएससी शिमला ने अभी तक नहीं कराई है, जो कि यहाँ पे जूनियर इन्वायरमेंटल इंजीनियर की है, जो कि तीन साल पहले शायद फॉर्म भरे थे, बट आज तक वो वैकेंसी नहीं भरी गई है। अब बैकलॉग के पदों को चालू वर्ष की भर्ती में शामिल नहीं कर सकेंगे महकमे। तो आप सभी को बता दें, Himachal Pradesh में अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ा वर्ग के बैकलॉग के पदों को चालू वर्ष की भर्ती में यहाँ पे पदों को शामिल नहीं किया जा सकेगा। तो बैकलॉग की तो आपको सभी को पता है, भर्ती में सबसे ज़्यादा पद भरे जा यहाँ पे Himachal Pradesh में, उसी में थोड़ा सा हंगामा होता है क्योंकि पता ही नहीं चलता बैकलॉग की वैकेंसी कब आई और कब कौन लग गया। तो इसमें सबसे ज़्यादा यार आप सोच सकते हो कि अनियमितताएँ बरती जाती है। बट अब जो कि कहा जाता था कि बैकलॉग की भर्ती बाकी भर्तियों के साथ ही यहाँ पे ली जाएगी, बट अभी फिर से यहाँ पे फैसला लिया कि ये नहीं ली जाएगी, अलग से इनकी वैकेंसी निकाली जाएगी, कब नोटिफिकेशन आएगी कब ना आएगी तो इसके बारे में शायद आपको पता भी नहीं चलेगा। बट यहाँ पे बैकलॉग भर्ती की जो कि मेरिट होती है सबसे कम जाती है, तो यहाँ पे प्रदेश ने फैसला लिया जो कि ड्यू टू रिजर्वेशन शायद यहाँ पे लिया है, जो कि इनका कहना है कि बैकलॉग भर्ती के पद अब अलग से भरे जाएंगे, बाकी भर्तियों के साथ वो बिल्कुल भी नहीं निकाले जाएंगे। Himachal CM Jairam quarantine cabinet बैठक टली। तो आप सभी को बता दें जो कि कैबिनेट की बैठक थी Himachal Pradesh में नौ अक्टूबर को फिलहाल टाल दी गई है। Himachal Pradesh जो कि सीएम Quarantine है, तो आप सभी को बता दें जो कि सुरेंद्र शौरी है जो उनके कोरोना पॉजिटिव आने के बाद Himachal Pradesh जो कि सीएम है Quarantine हो गए हैं और साथ ही में Himachal Pradesh के सीएम के जो कि कैबिनेट सचिव है वो भी कोरोना पॉजिटिव आए हैं। तो यहाँ पे तीन दिनों तक वह स्वास्थ्य विभाग की निगरानी में रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे आठ अक्टूबर को उनका सैंपल लिया जाएगा, फिर पता चलेगा कि वो कोरोना पॉजिटिव आएंगे या नेगेटिव आएंगे उनकी रिपोर्ट। उसके बाद कैबिनेट मीटिंग का फैसला होगा। हिमाचल के CM jai Ram Thakur के प्रधान निजी सचिव कोरोना पॉजिटिव दोनों ही पाए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए तो सीएम के यहाँ पे जो कि सचिव है वो भी कोरोना पॉजिटिव है, प्रधान सचिव और निजी सचिव भी कोरोना पॉजिटिव है। तो ये साथ में हेलीकॉप्टर में आए थे जो कि अटल रोहतांग टनल का जब उद्घाटन था तो वहाँ पे मौजूद थे और सीएम के साथ हेलीकॉप्टर में वापस लौटे हैं। तो यहाँ पे हड़कंप मच गया है और पीएम के कार्यक्रम में कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट आने के बाद ही प्रवेश मिला है, जो कि डीसी का ये कहना। हालांकि नेताओं को यहाँ पे छूट दिए दी गई थी कोरोना टेस्ट कराने के लिए, बट यहाँ पे कहा जा रहा है कि नहीं, अभी उन्होंने भी टेस्ट कराया, क्योंकि आप सभी को पता है जो कि सुरेंद्र शौरी का जो कि टेस्ट लिया गया था उनकी रिपोर्ट यहाँ पे पॉजिटिव आई है। तो यहाँ पे सीएम पे भी ये बात थी क्योंकि वो सीएम से मिले थे, तो दो अक्टूबर को उनकी अगर रिपोर्ट आ गई थी वो कोरोना पॉजिटिव थे तो आप वहाँ पे Quarantine क्यों नहीं हुए, तो इस बात पे सवाल उठ रहे थे। और यहाँ पे साथ ही में देखिए उनके सचिव और निजी सचिव है वो भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए। लाखों बागवानों को अब खाते में मिलेगी कीटनाशक दवाओं की सब्सिडी। तो आपको बता दें Himachal Pradesh में लाखों बागवानों का आगामी वित्त वर्ष में अब उपदान सब्सिडी कीटनाशक दवा नहीं मिलेगी तो अब डायरेक्ट आपके खाते में मिलेगी। पहले डायरेक्ट जो कि आपको दवाई सब्सिडी में मिलती थी, दवाइयाँ जो कि होती थी, बट अब आप दवाई खरीदेंगे उसके बाद ही आपको खाते में सब्सिडी आएगी, क्योंकि जो भी दवाइयाँ हिमाचल सरकार खरीदी थी वो डेट एक्सपायरी होती थी या तो ख़राब दवाई होती, तो इसलिए ये फैसला लिया गया जितने भी कीटनाशक हैं या सीजन के करोड़ों रुपए की जो कीटनाशक दवाइयाँ खरीदती वो अब नहीं खरीदी जाएंगी, क्योंकि जो कि ख़राब होती थी, डेट एक्सपायर होती और उन, उनकी गुणवत्ता अच्छी बिल्कुल भी नहीं होती थी, जो कि बेकार क्वालिटी की दवाइयाँ प्रदेश सरकार को यहाँ से सप्लाई की जाती थी। और प्रदेश सरकार ने यह फैसला लिया है कि प्रति हेक्टेयर के हिसाब से यहाँ पर उपदान दिया जाएगा जो भी बागवान मालिक है। अगर हम Himachal Pradesh में कोरोना वायरस की बात विस्तार से करें तो अभी तक प्रदेश में तीन लाख ग्यारह हज़ार सात सौ तिहत्तर लोगों के कोरोना वायरस सैंपल की टेस्टिंग की गई है, जो कि टेस्ट किए गए, जिसमें से दो लाख पचानवे हज़ार दो सौ चौंतीस सैंपल रिपोर्ट नेगेटिव आई है जो लोगों की। और यहाँ पे रिजल्ट अवेटेड अगर हम बात करें तो दो सौ छप्पन लोगों के फिलहाल कोरोना वायरस सैंपल रिपोर्ट के रिजल्ट नहीं आए हैं। तो तीन लाख ग्यारह हज़ार सात सौ तिहत्तर लोगों के यहाँ पे सैंपल लिए गए थे अभी तक Himachal Pradesh में टेस्ट किए कोरोना वायरस के, जिसमें से सोलह हज़ार दो सौ तिरासी लोगों के सैंपल रिपोर्ट यहाँ पे पॉजिटिव आई है। तो टोटल पॉजिटिव अगर मरीजों की हम बात करें तो Himachal Pradesh में अभी तक सोलह हज़ार दो सौ तिरासी पॉजिटिव आ चुके हैं, जिसमें से तीन हज़ार एक सौ छत्तीस एक्टिव केसेस प्रदेश में फ़िलहाल है और बारह हज़ार आठ सौ अठानवे यहाँ पे ठीक हो चुके हैं कोरोना वायरस से और दो सौ चौबीस लोगों की Himachal Pradesh में अभी तक मृत्यु हुई है कोरोना वायरस की वजह से। अगर हम पिछले कल का आंकड़े बात करें तो पिछले कल प्रदेश में ढाई सौ नए कोरोना वायरस के मामले आए, दो सौ पचास और दो सौ पैंसठ लोग कोरोना वायरस से ठीक हुए और पाँच लोगों की नई मृत्यु Himachal Pradesh में कोरोना वायरस की वजह से हुई है। तो टोटल दो सौ चौबीस जो कि यहाँ पे डेथ हो गई है कोरोना वायरस की वजह से अभी तक। अगर हम जिला वाइज आंकड़ों की बात करें तो पिछले कल सोलन से उनतालीस मामले आए, कांगड़ा से बीस, सिरमौर से सताईस, मंडी से अठारह और शिमला से सबसे ज़्यादा उनचास मामले आए, ऊना से सत्रह और हमीरपुर से दो, बिलासपुर से पंद्रह, चंबा से चार और कुल्लू ज़िले से चौवन है, कुल्लू ज़िले से सबसे ज़्यादा हैं और किन्नौर से चार और यहाँ पे लाहौल स्पीति से एक मामला है कोरोना वायरस का पिछले कल Himachal Pradesh में। और अगर देश की बात करें तो देश में पिछले कल इकहत्तर हज़ार आठ सौ उनहत्तर कोरोना वायरस के नए मामले आए हैं पॉजिटिव और साथ में टोटल अगर कोविड नाइन्टीन की संख्या की हम बात करें पॉजिटिव केसेस की तो देश में यहाँ पे सड़सठ लाख चौवन हज़ार एक सौ उन्यासी पहुँच चुका है आंकड़ा, सिक्सटी सेवन लाख। और अगर हम बात करें रिकवर्ड केसेस को तो सतावन लाख लोग कोरोना वायरस से ठीक भी हो चुके हैं, सतावन लाख इकतालीस हज़ार दो सौ तिरपन। और पिछले कल अगर ठीक हुए मरीजों की संख्या की हम बात करें तो इक्यासी हज़ार है, जो कि पिछले कल आए केसेस से दस हज़ार ज़्यादा है। और अगर डेथ की बात करें तो एक लाख चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे लोगों की देश में अब तक कोरोना वायरस की वजह से जान जा चुकी है, मृत्यु हुई है, जिसमें से नौ सौ नब्बे लोगों की पिछले कल ही कोरोना वायरस की वजह से देश में जान गई है। और एक्टिव केसेस देश में नौ लाख सात हज़ार तीन सौ उन्यासी कोरोना वायरस के देश में है, नाइन लाख केसेस हैं।
अगर हम पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की बात करें तो पूरी दुनिया में अभी तक तीन करोड़ साठ लाख से ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस अभी तक आ चुके हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर डेथ की बात करें तो दस लाख से ज़्यादा लोगों की पूरी दुनिया में अभी तक कोरोना वायरस की वजह से जान जा चुकी है। दस लाख तिरपन हज़ार नौ सौ इक्कीस लोगों की और एक्टिव केसेस अठहत्तर लाख चौंतालीस हज़ार तीन सौ पचपन है पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की। अगर हम बात करें एक्टिव केसेस की तो सबसे ज़्यादा एक्टिव केसेस कौन सी कंट्री में है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एक्टिव केसेस यूएसए में ही है। यहाँ पे देखिए 25 लाख केसेस एक्टिव, वहाँ पे भारत में 9 लाख एक्टिव है, ब्राज़ील में चार लाख सत्तर हज़ार एक्टिव केसेस है, रशिया में दो लाख सत्ताईस हज़ार एक्टिव केसेस है। तो वैसे ही आंकड़ा यहाँ पे अर्जेंटीना वगैरह बाकी कंट्रीज़ में भी सेम आ रहा है। टर्की, फिलीपींस वगैरह जो कि नाइनटीन ट्वेंटी पोजीशन में सबसे ज़्यादा केसेस कौन से कंट्रीज तक आए अभी से, जो यूएसए से आए हैं सेवेंटी सेवन लाख केसेस है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इंडिया से यहाँ पे सिक्सटी सेवन लाख केसेस आए हैं और ब्राज़ील से यहाँ पे फोर्टी नाइन लाख केसेस आए हैं और रशिया से ट्वेल्व लाख केसेस आए हैं कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के। तो यहाँ पे और भी आंकड़ा आप देख सकते हैं कोरोना वायरस के केसेस का। तो यहाँ पे जो कि रेड में दिखाया गया है, पिछले कल जो भी जान गई है जितने लोगों के यहाँ पे कोरोना वायरस की वजह से डेथ हुई है उनका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं तो सबसे ज़्यादा जो कि आंकड़ा यहाँ पे भारत का ही ख़राब है। यहाँ पे देखिए केसेस की अगर बात करें तो पिछले कल अठतीस हज़ार केसेस यूएसए से आए, तीस हज़ार ब्राज़ील से, वहीं पे भारत से बहत्तर हज़ार केसेस आए, तो सबसे ज़्यादा ये डबल है। तो इसी आज की वीडियो वीडियो लाइक और शेयर करना भूलेगा। आज इतना ही, धन्यवाद।